नमस्कार मैं हूँ भूवनेश सेंगर और आप देख रहे हैं वारदात चोरी वो भी पुलिस की आँखों के सामने क्या ऐसा भी कभी मुम्किन है आप कहेंगे ऐसा तभी मुम्किन है जब पुलिस चोरों से मिली हुई हो लेकिन आज हम आपको जो वाकिया दिखाने जा रहे ह उसमें पुलिस के चोरों से मिले हुने जैसी कोई बात नहीं है लेकिन फिर भी चोरी होती है पुलिस के आँखों के सामने होती है आखिर कैसे होता है यह सब देखेंगे तो चौंक जाएंगे CCTV में कैद चोरी की तस्वीरें आपने कई बार देखी होंगी आपने कई बार चोरों को कैमरों से बचने की जुगत करते भी देखा हो लेकिन क्या कभी ऐसी चोरी देखी है जब चोरी हो रही हो और पुलिस मौके पर पहुँच जाए यकिनन आप कहेंगे कि अगर कभी ऐसा हुआ तो भी चोर या तो मौका ये वार्दात से भाग जाएंगे या फिर मौके पर ही पकड़ लिये जाएंगे लेकिन यहां मामला बिलकुल अलग है ये वाक्या है दिल्ली के नजफ गड़का सर्दी की सुबह में अभी सूरज का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है चार ओर सन्नाटा है और रोड लाइट्स जल रही है तभी अचानक शौल ओढ़े 5-6 महिलाएं बाजार की इस गली में नज़र आती है चुकि तमाम लोग नींद में हैं इन महिलाओं पर निगाह रखने के लिए इस CCTV कैमरे के अलावा फिलाल यहां कोई भी नहीं ऐसे में किसी को इनके इरादे से वाकिफ होने का सवाल भी नहीं उठता यह महिलाएं कुछ दूर चलती हैं और फिर एक दुकान के सामने बैठ जाती है इसके बाद वे बड़े ही शातिर तरीके से इस दुकान का शटर तोड़ने की कोशिश करती है लेकिन सरसरी तौर पर देखकर उनकी इस कोशिश का अंदाजा लगाना मुश्किल है शटर आसानी से नहीं टूटता लिहाज़ा यह अपना प्लैन बदल देती हैं और अगली दुकान की तरफ पढ़ जाती है लेकिन इसके बाद ये महिलाएं जो तरीका चुनती है वो बेहग अजीब है तीन-चार महिलाएं दुकान की ओर पीट करके अपने शौल फैला कर खड़ी हो जाती है ताकि इनकी ओट में दुकान में दाखिल हुआ जा सके तुरंथी शौल फैला कर खड़ी इन महिलाओं के पीछे से बाकी ओरतें इस गैंग की सबसे छोटी लड़की यानि तकरीबन दस साल की एक बच्ची को शटर के नीचे से दुकान के अंदर घुसाने में काम्याब हो जाती है ये सब कुछ पलक जपकते हो जाता है और बाहर खड़ी तमाम ओरतें फिर से अपनी अपनी शौल ओड़कर कुछ ऐसे खड़ी हो जाती है जैसे कुछ हुआ ही नहीं अब इस गैंग की एक लड़की दुकान के अंदर दाखिल हो चुकी है और बाहर तमाम ओरतें पहरा लगाए खड़ी है ताकि किसी के आध हमकने पर उसे गुमराह कर आसानी से चलता किया जा सके दुकान के अंदर की तस्वीरे तो कहीं और भी ज्यादा चौकाने वाली हैं लेकिन इस से पहले कि हम आपको इस दुकान के अंदर की ये चोरी बिलकुल लाइव दिखाएं आपको बाहर की वो तस्वीरे दिखाते हैं जो अंदर के मंजर से भी कहीं ज्यादा अजीब है अभी अंदर चोरी चल रही है बाहर औरतों को अचानक पुलिस की साइरन सुनाई देती है लिहाजा पूरा का पूरा गैंग सकते में आ जाता है और फौरन सभी की सभी महिलाएं पास खड़ी कार की ओट में छिपने की कोशिश करती है लेकिन तभी इस मामले का सबसे बड़ा ट्विस्ट आता है इससे पहले की ये महिलाएं छुपने में काम्याब होती एक बाइक पर पेट्रोलिंग करते पुलिस के दो जवान मौके पर आप पहुचते है अब पुलिस के सामने चोरनियों का पूरा का पूरा गैंग मौजूद है यहां तक कि इस गैंग के पीछे इन्ही की एक लड़की पास की दुकान में चोरी कर रही है पुलिस वालों को इनके यहां होने पर पहले तो शक होता है वो रुक कर और अउरतों से पूचताज भी करते हैं लेकिन अगले ही पल जो कुछ होता है वो सबसे चोंकाने वाला है जाने ये औरते इन पुलिस वालों को कौन सी घुट्टी पिलाती हैं कि अगले ही मिनट पुलिस वाले बड़े आराम से वहां से निकल जाते हैं तो क्या ये इस कहानी का धियंड है नहीं 안दर की बात अभी बाकी है पलिस के सामने चोरी की वारदाथ हो जाए ये सुनना वाकई में अजीब लगता है लेकिन यहां न सिर्फ पलिस की मौजूदी में चोरी होती है बल्कि पलिस चोरीयों से जर्याफ भी बी करती है और बाथ भी करती है बावजू दिसके चोरी हो जाती है सरसरी निगाह में अगर एक बार देखा जाये तो हो सकता है ये वारदात दिल्ली पुलिस के लिए बहुत बड़ी ना हो लेकिन इस वारदात के पीछे की कहानी आप जानेंगे तो यकीनन दिल्ली पुलिस के स्मार्टनेस पर सवाल उठना तो लाजमी हो जाएगा कैरमें प्रशांद राए के साथ विशार प्रताप सिंग दिल्ली आस तक दुकान के बाहर खड़ी चोर्नियों से पुलिस पूछताच कर रही थी और दुकान के भीतर गल्ला लुट रहा था रुपए बटोरे जा रहे थे और पुलिस का भोलापन देखिए वो पूछताच कर निशिंद हो गई और चोर्निया माल बटोर कर आराम से निकल गए और यह सब कुछ हुआ सीसी टीवी कैमरे के सामने अंदर चोरी पाहर पहरेदारी और साथ में पुलिस अजीब है ना पहली बार अपनी दुकान की ये तस्वीरे देख कर इसके मालिक को भी अपनी आँखों पर यकीन नहीं हुआ यकीन नहीं हुआ कि कैसे चोर्नियों का एक पूरा का पूरा गैंग ना सिर्फ उनकी दुकान से हजारों रुपयों पर हाथ साफ कर गया बलकि ये सब कुछ पुलिस वालों की आँखों के सामने होता रहा लेकिन फिर भी पुलिस वाले इन चोर्नियों का बाल भी बांका नहीं कर सके गरज ये कि आँखों के सामने चोरी होने के बावजूद पुलिस वालों को ये गुमान नहीं हुआ कि ये औरतें इस दुकान में चोरी कर रही हैं दिल्ली के नजबगर की इस गली में 18 नौंबर की सुबह की ये तस्वीरें तो आपने देख ली अब आईए आपको दुकान के अंदर की तस्वीरे दिखाते हैं देखिए किस तरह चोर्नियों का ये गैंग अपनी सबसे चोटी मिंबर यानि तकरीबन 10 साल की एक लड़की को शटर के नीचे से दुकान में घुसा रही है लड़की बिजली की फुर्ती से दुकान में घुसती है और फिर अंदर पहुँच कर दुकान के कैश काउंटर यानि गल्ले की तरफ कुछ इतनी देजी से लपकती है जैसे सब कुछ उसका पहले से देखा भाला है यहां तक की वो अंदर पहुच कर एक बार पूरी दुकान पर आँख भी नहीं फेरती की कहां क्या रखा है जाहिर है ये लड़की भी अपनी गैंग की दूसरी आउरतों की तरह काफी ट्रेंड है अब वो पहले तो गल्ले में रखे कैश को अपने कपड़ों में छिपाती है और जब उसे तसली हो जाती है कि अब इस गल्ले में कुछ और बचा नहीं है तो फिर दुकान में रखे दूसरे सामान यानि कपड़ों पर निगाह फेरती है मन ललचता है और अब रुपए बटोरने के बाद वो कुछ कपड़े ट्राई करने लगती है इधर वो तसली से दुकान में रखे सामानों पर हाथ साफ कर रही है और उधर बाहर खड़ी चोरनिया पुलिस वालों को अपनी बातों में उलज़ा रही है हालकि इस दौरान लगातार ये खत्रा बना हुआ है कि कहीं अंदर चोरी में लगी लड़की बाहर की हालत से अंजान होकर पुलिस वालों की मौजूदगी में ही सामने ना चली आए लेकिन इत्तिफाक से ऐसा नहीं होता और पुलिस वालों के कहने पर ये औरतें भी वहां से निकलने का नाटक करती है अब पुलिस वाले अपनी बाइक पर पेट्रोलिंग के लिए आगे निकल चुके हैं और और औरतें पुलिस को धोखा देने के बाद एक बार फिर से वापस वहीं लोट आती है क्योंकि अब उन्हें अंदर चोरी कर रही अपनी लड़की को दुकान से बाहर निकालना है लोगों की निगाहों से बच कर अब वो दुकान के अंदर मौजूद लड़की को इशारा करती है और वो लड़की बिल्कुल बेफिक्र और बेजी जग बाहर चली आती है इस लड़की के लिए शटर के नीचे से दुकान के अंदर दाखिल होना जितना आसान है बाहर आना भी उतना ही आसान लड़की अपने साथ गल्ले में रखे तकरीबन 40,000 रुपए के साथ साथ कुछ कपड़े भी लेकर निकलती है और लड़की के बाहर निकलते ही ये आउरतें तेज कदमों से मौके से भाग निकलती है लेकिन इस चोरी के साथ इसी गली में दिखे एक आटो का भी कोई ना कोई रिष्टा जरूर है जिस रोज ये चोरी होती है आउरतों के यहां आने से पहले कैमरे पर एक आटो नजर आता है अब आईए आपको ठीक एक दिन पहले इसी गली की एक दूसरी तस्वीर दिखाते है इस गली में सुबह के तकरीमन उसी वक्त एक आटो आकर रुखता है और आटो से एक लड़का उतर कर पास खड़ी कार की तरफ बढ़ता है तब तक एक दूसरा लड़का कार के अंदर दाखिल हो चुका है और अंदर से बॉनट खोल देता है और तब पहला लड़का बड़े आराम से बॉनट उठा कर कार की बैटरी निकालता है और फिर इतमिलान से उसे आटो में रखकर रफूच चक्कर हो जाता है अगले दिन सुबग कार का मालिक चौंकता जरूर है लेकिन इससे पहले कि कोई कुछ कर पाता एक आटो में आया चोर्नियों का गैंग पुलिस की आँखों के सामने एक दुकान में सेंधमारी करने में काम्याब हो जाता है यकीनन चोर बेखौफ हैं और पुलिस बेखबर ऐसा नहीं है कि इससे पहले इस चोरों के गैंग ने दिनली में किसी और वारदात को अंजाम ना दिया हो इससे पहले भी आटों में बैटकर आने वाले इन महिलाओं के गैंग ने दिनली में कई वारदातों को अंजाम दिया है लेकिन सबसे ज़्यादा हैरानी की और ताज्यू की बात ये है कि सबसे ज़्यादा स्मार्ट पुलिस का दम भरने वाले दिल्ली पुलिस की आँखों के सामने इस चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया और पुलिस इस पूरे मामले में किसी भी महिला को गिर्फतार नहीं क चाल ओड़कर माल साफ करने वाली चोर्णियों ने दिल्ली के ही करोल भाग में इसी अंदाज में एक जुल्री शुरूम को साफ कर दिया सीसी टीवी में तब भी चेहरे तो साफ नहीं दिखे लेकिन चोर्णियों की नई हरकत ये याद दिला गई ये वही गैंग है पांच बच करें 11 मिनट 58 सेकंड अपनी छटी साथी को दुकान के अंदर छोड़कर जाने के करीब 13 मिनट बार पांच ओ और ते एक बार फिर गली में नज़र आती है इस बार पांच ओ गली में दाईं तरफ से दाखिल होती है पांच ओ फिर से ठीक उसी दुकान के शटर के बाहर आकर रुक जाती है इसके बाद एक औरत खड़ी रहती है और पहले की तरह हैं शौल का परदा बना कर पीछे शटर को छुपा देती है जबकि बागी औरते नीचे बैट कर शायद अपनी छटी साथी को अंदर कुछ इशारा देती है पांच बच कर 13 मिलट 17 सेकेड इशारा पाते ही एक बार फिर से शटर का मुझ थोड़ा सा खुलता है और वही दुबली पतली औरत दुकान के अंदर से उसी तरह रेंगते बाहर निकलाती है निकलने से पहले वो अंदर से एक पॉलिथिन अपनी साथी को पकड़ा देती है इस पॉलिथिन में जेवर भरे है वो जेवर जिनके कीमत करी 25 लाग रुपे से ज्यादा है वो बाहर आते ही अपनी शौर ओड़ती है और फिर सारी ओड़ते गली के पाई तरफ से बाहर निकल जाती है आज से पहले आपने महिलाओं को 400 BC करते या किसी दुकान के अंदर से चोरी करते तो CCTV में कई बार देखा था लेकिन इस वारदात के बाद पुलिस पी चौंग गई है कि कैसे महिलाओं ने गैंग बना कर इस वारदात को अंजाम दिया रात के स में उन्होंने शटर को तोड़कर अंदर से लाखों का माल उड़ाया और फिर रफू चकर हो गई तो ये तो रही रात के अंधेरे की कहानी जाहिर है अब आप समझी गए होंगे कि ये चोरनी का गैंग था जिसने एक जोहरी की दुकान पर सेंद मारी थी आई अब आपको आगे की कहानी सुनाते हैं दर असल इस दुकान में शटर के अलावा अंदर शीशे का दर्वाजा था चोरनी गैंग ने पहले शटर के लौक को और फिर शीशे के दर्वाजे के लौक को इस कारिगरी से काटा कि शटर थोड़ा सा उपर उड़ गया शीशे का दर्वाजा अंदर की तरफ ही खुलता था लिहाजा उसे धक्का देकर चोरनी अंदर खुस गई वो तो गली में सीसी टीवी कैमरा लगा था इसलिए इस चोरनी गैंग का चेहर उसमें कैद हो गया लेकिन इसके बावजू तिलहाल उनका कोई सुराख नहीं मिला पुलिस को शक है कि चोरनी के इस गैंग ने दिल्ली में दूसरे इलाकों को भी अपना निशाना बनाया होगा लहाजा दिल्ली पुलिस पूरे जोरो शोर से इस गैंग की तलाश में चुट गई अपनी ग्रज्ट क了 इसमय आयसे बादू थक्षकों bliss झाल